अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे चावल का Kheer और अंडे का Pakora. यहाँ पे हम लिए हैं एक लीटर दूध। गैस को हम कर देंगे ऑन और दूध को हम अच्छा से उबालेंगे और चम्मच से चलाएंगे ताकि नीचे चिपके ना। और यहाँ पे हम लिए हैं 100 ग्राम चावल। हम लिए हैं यहाँ पे गोविंदभोग चावल। आप लोग बासमती चावल भी ले सकते हैं। दूध को ऐसे ही चलाते रहेंगे हम जब तक उबले ना। यहाँ पे चावल हम धो लिए हैं। देखिए दूध उबल चुकी है। अब इसमें हम चावल डाल देंगे। यहाँ पे हम एक लीटर दूध में 100 ग्राम चावल लिए थे। आप लोग अगर दो लीटर दूध का बना रहे हैं तो 200 ग्राम चावल डालिएगा। चावल हम डाल दिए हैं। अब इसको हम अच्छा से चलाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रख करके। देखिए थोड़ी सी Kheer गाढ़ी हो चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी इलायची पाउडर। अब इसमें डाल देंगे चीनी। हमने इसमें चार टीस्पून चीनी डाले हैं। आप लोग अपने हिसाब से डालिएगा जितना मीठा खाते हैं आप लोग। और इसको हम अच्छा से चलाएंगे। देखिए बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है। चावल भी मेरा गल चुका है। और इसमें अब डाल देंगे हम जो केसर दूध में भिजा करके रखे थे वो डाल देंगे और इसको अच्छा से चलाएंगे। देखिए पूरा Kheer पक गई है। अब इसको हम एक कटोरा में निकाल लेंगे। निकाल लिए हम। यहाँ पे हम थोड़ी सी ड्राई फ्रूट काट के रखे थे वो इसमें डाल देंगे, किशमिश, काजू और बादाम। देखिए मेरा Kheer बन के रेडी हो चुका है। चार अंडा रख दिए हम बॉयल होने के लिए। यहाँ पे हम लिए हैं एक कप बेसन। इसमें डाल देंगे हम हाफ टी स्पून से भी कम जीरा पाउडर, थोड़ी सी धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी बेकिंग सोडा और आधा टीस्पून नमक।
थोड़ी सी हम डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ी सी फूड कलर और थोड़ी सी अजवाइन। सब मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका अच्छा सा एक बैटर बना लेंगे। देखिए थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल रहे हैं हम और इसको हम अच्छा से चलाएंगे। देखिए पूरा बन गया है बैटर। इसको हम रख देंगे आधा घंटा के लिए। अंडा उबल चुका है, अब इसको हम छील लेंगे अच्छा से। अंडे को हम छील लिए हैं, अब चाकू से इसको काट लेंगे बीच से। देखिए ऐसे सारे अंडे काट लिए हम। अब इसका येलो वाला जो पार्ट है ना, उसको हम निकाल लेंगे एक कटोरा में। सारे ऐसे ही निकालेंगे। देखिए हम निकाल लिए हैं। अब यहाँ पे हम एक कढ़ाई गरम कर लेंगे, उसमें डाल देंगे दो टीस्पून सरसों तेल और थोड़ी सी साबुत जीरा। अब इसमें डालेंगे हम एक टीस्पून अदरक कटी हुई, एक टीस्पून लहसुन बारीक बारीक कटी हुई, एक मीडियम साइज़ का प्याज कटी हुई थी बारीक, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, एक हरी मिर्च कटी हुई थी बारीक बारीक। सबसे पहले हम डाल देंगे लहसुन। अब डालेंगे हम अदरक कटी हुई और थोड़ा सा इसको अब चला लेंगे। अब डालेंगे हम इसमें हरी मिर्च और प्याज। अब इसको भी हम अच्छा से चलाएंगे। हम इसको एक मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे। एक मिनट हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे ये जीरा पाउडर और धनिया पाउडर, फिर चलाएंगे इसको। अब इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर और नमक। हाफ टी स्पून हमने हल्दी पाउडर लिए थे, हाफ टी स्पून नमक, और इसको हम अच्छा से चलाएंगे। अब इसमें डालेंगे ये अंडा का येलो वाला पार्ट। देखिए ऐसे इसको तोड़ तोड़ करके पूरा मिक्स कर देंगे। इसको हम भून लिए अच्छा से। अब इसको कटोरा में निकाल लेंगे।
इसको फैला देते हैं ताकि ठंडा हो जाए। ये ठंडा हो चुका है, अंडे में ऐसे भर लेंगे हम। सारे अंडे में ऐसे ही हम भरेंगे। देखिए सारे अंडे को इसी तरह हम भर लिए हैं। अब यहाँ पे हम कढ़ाई एक गैस पे रखे और इसको गरम कर लिए हैं। इसमें आप डाल देंगे एक कप रिफाइन तेल। जो हम बैटर बना के रखे थे बेसन का, उसमें ये अंडा लिपट करके इसको तलेंगे। अब तेल गरम हो चुकी है, इसमें डाल देंगे। देखिए ऐसे ही सारे अंडे इसमें डालेंगे हम। एक तरफ हो गया है, देखिए पलट दिए हम, दूसरी तरफ भी हो गए हैं। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और आप लोग भी बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए आप लोग का कैसा बना। देखिए अंडे का Pakora बनके रेडी हो चुका है। अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ फिर अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।